Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. I hope you all are doing good. Thanks for watching my previous video. आज की वीडियो में हम use of R सीखेंगे. R मिन्स होता है हैं और हो. आओ हम आज की वीडियो को सुरू करते हैं. Remember, याद रखना ये याद रखो. We, we means हम. You, you means आप या तुम. They, they means way. These, these means ये. These, this का plural होता है. Those, those means way या वो. Those, that का plural होता है. और all plural nouns के साथ, all plural nouns, सब भवचन संग्याओ के साथ, ordinary present tense. सादरन वर्तमान काल में, are helping verb, helping verb मनें सायक क्रिया का प्रियोग किया जाता है. Affirmative sentences, सकरात्मक वाक्य. आएए हम वाक्य को पढ़ते हैं. We are good students. We means अभी बताया मैंने आपको हम. हम अच्छे विध्यारती हैं. जब वी का प्रियोग करते हैं, तो हमेशा noun में S, E, S का प्रियोग जरूर होगा. तो we are good students. हम अच्छे विध्यारती हैं. You are my well-wissor. You means आप या तुम. My means मेरा, मेरी, मेरे. Well-wissor means सुप्चिंतक या हितेसी. भला सोचने वाला. उसको हम well-wissor कहते हैं. तो आप मेरे सुप्चिंतक हो. They are siblings. Siblings मने भाई या बहन. सगे भाई बहनों को siblings कहते हैं. तो they are siblings. वे सगे भाई बहन हैं. These are my books. ये मेरी पुस्तके हैं. These का meaning मैंने बतायान है. ये हमेशा नजदीक, नियर, जो हमारे person, place और thing होती हैं. हमेशा प्रियोग किये जाते हैं. और this का plural these होता है. अगर आप कहते हैं, this is a pen. तो यह है एक pen है. और बहुत सारे pen हैं. तो these are pens. ये these are my pens. तो अनेक के लिए these का प्रियोग होगा. दिस का नहीं होगा. दिस के वल singular के लिए उसे आता है. तो these are my books. ये मेरी पुस्तके हैं. Those are your books. Those means वे या वो. और those हमेशा far. far means दूर के लिए प्रियोग के आता है. और that का plural होता है. That का plural होता है. ये और में सोता है आपका, आपकी या आपके. या तुमारा, तुमारी या तुमारे. तो 2000 your books. वे आपकी पुस्तके हैं. यदि आपको मेरी वीडियोज पसंद आ रही हैं. तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें. और मेरी वीडियोज को ज़ाद से ज़ादा शेयर करें. जिससे मुझे आगे की वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा. आईए हम अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं. Learn by heart the following words. Learn means सीखो. By heart means होता है. कंठस्त याद करो. The following words. The following means निमलिकित. Words means सब्दों को. तो निमलिकित सब्दों को कंठस्त याद करो. I. I means होता है मैं. और I का पुलरल होता है वी. We means होता है हम. जैसे I am a good student. और हम अब वी. We are good students. You. You means होता है आप. और You means also plural आप या आप सब. तो जैसे You are my friend. आप मेरे मित्र हैं. You are my friends. मेरे मित्र हैं. ये हैं जो आए है पुलरल का वर्ड होता है. He means वहे. पुरुष वर्ग के लिए प्रियोग के आता है. इन दोनों का भुवचन दे होता है. और दे मित्स वे. जैसे He is my father. She is my mother. अगर वो दोनों एक साथ खड़े हैं. तो दे आर माइ पेरेंस. दे आर माइ पेरेंस. वे मेरे माता पिता है. तो He is my father. वे है मेरे पिता है. She is my mother. वे है मेरी माता जी है. और दोनों एक साथ करने तो दे आर माइ पेरेंस. तो वे मेरे माता पिता है. दिस मन यह है. इसका plural होता है दीज. दीज मिन्स यह. जैसे दिस यह पैन. यह एक कलम है. और दीज आर पैन्स. यह कलम हैं. तो दिस का plural दीज. डेट. डेट मिन्स होता है वे. डेट मिन्स होता है वे. और डेट का plural होता है दोज. डोज मिन्स वे या वो. जो दूर के लिए प्रियोक के जाता है. जैसे डेटीज ए टेमपल. वहे एक मंदिर है that is a temple वहे एक मंदिर है और दोज आप टैंपल्स वे मंदिर हैं तो आई का प्लूरल भी यू का प्लूरल यू ही और शे का प्लूरल दे दिस का प्लूरल दीज और देट का प्लूरल दोस Everyone, please like, share and subscribe to my channel Thanks